नहीं हाथ जोड़ रही हूँ मैं।
Everybody is watching.
No, no, I won't say
Everybody is watching. Everybody is watching.
I won't say anything.
तस्वीरों में दिख रही ये महिला मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर विवेक बिंद्रा की पत्नी होने का दावा कर रही हैं। वीडियो में आप देख सकते हैं कि वो अपने जख्म दिखा रही हैं। इन्होंने विवेक बिंद्रा पर मारपीट का गंभीर आरोप लगाया है। पीड़िता ने सेक्टर 126 में FIR भी दर्ज कराई है। अगर पीड़िता का ये दावा सही साबित हुआ तो विवेक बिंद्रा बुरा फंस सकते हैं। दावा है कि पिटाई के बाद कुछ दिनों तक महिला का अस्पताल में इलाज भी चला। 14 दिसंबर को महिला ने बिंद्रा के खिलाफ मामला दर्ज कराया था, लेकिन इसका खुलासा अब हुआ है। वहीं पुलिस ने पीड़िता के भाई की शिकायत पर मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आपको बता दें कि गाजियाबाद में रहने वाले वैभव क्वात्रा ने बताया कि 6 दिसंबर को ही मेरी बहन यानिका की शादी विवेक बिंद्रा से हुई थी। बिंद्रा फिलहाल सेक्टर चौरानवे में रह रहे हैं। शादी के दो दिन बाद विवेक अपनी मां प्रभा से झगड़ रहे थे। इसी दौरान पत्नी यानिका ने बीच बचाव करने की कोशिश की तो विवेक ने उसे कमरे में बंद कर दिया। फिर उसे गाली गलौज कर उसे बुरी तरह पीटना शुरू कर दिया। बिंद्रा ने उसे इतने थप्पड़ मारे कि यानिका के कान में गहरी चोट आई, जिसकी वजह से उन्हें सुनाई नहीं दे रहा है। आरोप है कि बिंद्रा ने पत्नी के बाल भी नोचे, जिससे उसके सर में गहरे जख्म हो गए। विवेक पर गुस्सा इस कदर सवार था कि उसने अपनी पत्नी का मोबाइल फोन तक तोड़ दिया। कई दिनों तक घायल महिला का दिल्ली के एक प्राइवेट अस्पताल में इलाज चलता रहा। शिकायतकर्ता का कहना है कि उसकी बहन शारीरिक और मानसिक तौर पर पूरी तरह से टूट चुकी है। घटना के बाद वो किसी से भी बात नहीं कर रही है। बता दें कि मोटिवेशनल स्पीकर विवेक बिंद्रा के इंस्टाग्राम पर 3.9 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। एक्स पर भी करीब 4 लाख लोग उन्हें फॉलो करते हैं। इतनी बड़ी हस्ती पर इस तरह का आरोप लगना बेहद हैरान करने वाला मामला है। गौरतलब है कि विवेक बिंद्रा ने 41 साल की उम्र में शादी की है। ये उनकी दूसरी शादी है। फिलहाल विवेक बिंद्रा पर उनकी पत्नी द्वारा लगे ये आरोप कितने सच्चे हैं, ये तो पुलिस जांच के बाद साफ हो जाएगा।